दोस्तो आज मैं आपको बताने वाले हूँ दुनिया की 5 सबसे शुरक्षित कारों के बारे में जो घातक से घातक हमले को जहलने में शक्षम है वीडियो शक्षम है कैडिलक 1 दोस्तो कैडिलक गाड़ी दुनिया की सबसे शुरक्षित कारों में से एक है इस कार को अमेरिका के राष्टपती के लिए बनाया गया है पिलाल इस गाड़ी में डॉनल्ड ट्रम्ट ट्रैवल करते हैं दोस्तो इस गाड़ी के नीचे अगर बॉम भी फट जाए तो इसे कुछ भी नहीं होगा हर तरह के हमले को जहल सकती है ट्रम्ट की ये कार और दोस्तो इस कार को दुनिया में दब बीस्ट के नाम से भी जाना जाता है ये 8 टन की वजनी कार न्यूकलियर हमले को भी जहल सकती है इसके अलावा इसमें ऑक्सिजन की सप्लाई भी दी जाती है और ये गाड़ी हर तरह के कैमिकल एटैक को जहलने में भी शक्षम है इसमें नाइट विजन कैमरा, जीपी स्टैकिंग के साथ ही सैटलाइट कॉम्निकेशन सिस्टम भी लगा हुआ है और इस कार का फ्यूल टैंक भी स्पेशल फॉर्म से कवर्ड है जिसकी वज़े से किसी भी कारण से ब्लास्ट नहीं हो सकता और दब बीस्ट कार के टैर कभी भी पंचर नहीं होते इस कार के सीसे पांच इंच मोटे हैं जो हर तरह के बुलेट्स को जहल सकते हैं बीम डबलू सैवन सिस्टी एल आई इंडिया में शायद भूती कम लोग होंगे जो मुकेश अमबानी जी को नहीं जानते होंगे मुकेश अमबानी की गिंती पुरी दुनिया की सबसे अमीर लोगों में से होती है और दोस्तो मुकेश अम्बानी जिन कारों में चलते हैं उनकी गिंती महंगी गाडियों में होती है अम्बानी जी की BMW 760 Li कार भारत की सबसे ज़्यादा महंगी कारों में से एक है और दोस्तो हमारे देश के प्रधान मंतरी भी इसी गाड़ी से चलते हैं दोस्तो अम्बानी जी की कार के खिड़की में लगा बुलेट प्रूफ कांच 1500 किलोग्राम का है और इस गाड़ी में डबल लेयर बुलेट प्रूफ टायर लगे हुए हैं जो की 305 किलोमेटर की रफतार से चलने में शक्षम है और सिर्फ 3.7 सेकिट्स में ये गाड़ी 100 किलोमेटर की रफतार से दौर सकती है ये कार छोटे मोटे बलास्ट को भी जेल सकती है इसके साथ कार को लेंड माइन्स के लिए भी टेस्ट किया जा चुका है और इस कार के पैट्रोल टैंक में कभी भी आग नहीं लग सकती क्योंकि पैट्रोल टैंक को सेल्फ सिलिंग कैवलर से बनाया गया है और एमर्जेंसी के दौरान इस कार में लगी ऑक्सिजन का इस्तमाल बहुत असानी से किया जा सकता है इतनी जादा शुरक्षित होने की वज़े से इस कार की कीमत साड़े आठ करोड रुपे है कॉमबेट T98 दोस्तो कॉमबेट कार रश्या देश की एक आर्म कार है दोस्तो इस कार की सवारी करने के बाद हर इंसान इसे अपना बनाना चाता है क्योंकि ये कार शुरक्षित होने के साथ पूरी तरह से एक लक्षिर कार भी है इस कार का एंटीर वेल मचली के चम्डे से त्यार किया गया है इस कार पे हमलावर्थ चाहे कितने भी फाइरिंग कर ले इस कार में बैठे व्यक्ति को कुछ भी नहीं होगा बुलेट प्रूफ होने के साथ ये कार लैंड माइन्स और छोटे मोटे धमाकों को भी जेल सकती है कार के अंदर एक एडवांस मल्टी मेडिया सिस्टम, सेटलाइट नैविगेशन और यातियों के लिए एक छोटी सी फ्रिज भी दी गई है और इसके साथ साथ आप कार के अंदर खुद का टेमप्रेचर भी सेट कर सकते हो और इस कार की रफतार की बात करें तो ये 180 किलोमेटर पर आवर की रफतार से भी दोड़ सकती है दोस्तो ओडी कार अपनी लगजरी और स्पोर्स कार के लिए जाने जाती है लेकिन ओडी लॉंच कर चुकी है कंपनी की अब तक की सबसे सुरक्षित कार ओडी कंपनी की A8L सेक्यूरिटी सुरक्षित होने के साथ एक लगजरी कार भी है इस कार के उपर दुनिया की सबसे सुरक्षित माने जाने वली B7 परच चड़ी हुई है कैमिकल हमले के साथ इस कार पर AK47 की गोलियों का भी कोई असर नहीं पड़ेगा ओडी कंपनी का दावा है कि इस कार पर चाहे कितने भी गोलिया चलाए जाएं अंदर बैठी सवारी को कुछ भी नहीं होगा इस कार का हर दरवाजा 160 किलोग्राम का है जिसे खोलने के लिए अच्छी खासी हिम्मत चाहिए ये कार M60 कैटिगरी के हतियारों और मशीन गन से हुई फाइरिंग और बम धमाकों को भी जेल सकती है बात करें इसके फीचर की तो कार का टैरक पंचर होने के बाद भी ये कार 80 किलोमेटर परावर की स्पीड से चल सकती है और किसी वज़े से कार में आग लग जाए तो ये कार उस आग को भुजाने में भी शेक्षम है दोस्तो इस कार को अपना बनाने के लिए आपको 9 करोड 15 लाख रुपे खर्च करने पड़ेंगे Mercedes S600 Pullman Guard दोस्तो आपने ये कार तो देखी ही होगी अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूँ कि इस कार में हमारे देश के President चलते हैं इस कार को London की क्यून Elizabeth भी स्क्माल कर चुकी है इस कार की शुरक्षे की बात करें तो ये Machine Gun, Shotgun के हम लोग को भी जहल सकती है और कार के अंदर हर तरह की High Technology Function दिया गया है और कार में Fridge, Climate Control और President के लिए Direct Satellite Connection का Feature भी दिया गया है अगर किसी कारण से कि इस कार में आग लग जाए तो ये कार आग को भुझाने में भी शक्षम है और सिर्फ एक बटन दबाने से कार की हरे खिड़की Transparent हो जाती है ये कार खत्रे की स्थिति में सिर्फ 6.7 सेकेंड में 100 किलोमेटर परावर की रफ्तार से दोड़ सकती है कार का वजन जादा होने के कारण इसमें V12 बाइट अर्बो इंजन लगा हुआ है इस कार का कुल वजन 5000 किलोग्राम है इस कार की कीमत की बात करें तो ये 11 करोड रुपे की है दोस्तों इन में से कौन सी कार आते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें और हमारी वीडियो को वट्सेप पे सीर करके हमें सपोर्ट करें ताकि ऐसी ही इंटरस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लाते रहें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और धासू वीडियो के साथ अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद